देखो, जिन स्टूडेंट ने april 2023 सेशन के लिए admission ले रखा है, अगर आप लोगों ने अभी तक अपना Practical exam का hall ticket डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लो। और जिन बच्चों का Practical exam का hall ticket नहीं निकल रहा है, कोई भी एरर वगैरह शो कर रहे हैं, तो उस केस में आपको क्या करना है कि मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज डाल देना है। मैं कोशिश करूँगा कि आप लोग का जो Practical exam का hall ticket है वो निकाल के आपको प्रोवाइड कर सकूँ। अब देखो, जब ये hall ticket आया है तो काफ़ी बच्चों को काफ़ी सारी इसमें समस्याएं आ रही है। काफ़ी सारे बच्चे हैं जो comment कर रहे हैं कि जो एग्ज़ाम की डेट दी गई है इसमें Practical exam की, वो डेट गलत दी गई है। यहाँ पर आप देखोगे तो, और ये डेट वही डेट है जो आपको जो Practical exam का डेट शीट आया था उसमें जो डेट मेंशन है वही डेट यहाँ पर आपको उठा के दे दिया गया है। दूसरा क्वेश्चन सबसे ज़्यादा जो बच्चे पूछ रहे हैं कि Practical exam का timing नहीं दिया गया है hall ticket में, तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमें Practical exam का जो timing है वो क्या है और हमें Practical exam कब देने जाना है, ठीक है। और भी काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं जो बच्चे पूछते हैं, तो इन सबको हम कवर कर लेते हैं। देखो, सबसे पहले हम डेट की बात करते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि हमारे पास दो प्रैक्टिकल टाइप के सब्जेक्ट है। एक हमारे पास साइंस एंड टेक्नोलॉजी है और एक योगा है। अब देखो, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए जो हमें एग्ज़ाम डेट दी गई है वो दिया गया है, यहाँ पर आप देखोगे 16 मार्च से लेके 19 मार्च के बीच में, ठीक है। और यहाँ पर आप देखोगे योगा के लिए जो हमें डेट दिया गया है वो दिया गया है 28 मार्च से लेके 31 मार्च के बीच में, ठीक है। यानी कि डेट का एक एवरेज दे दिया गया है। और यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान दोगे, तीन दिन का गैप मिला, यानी कि तीन दिन का टाइम है एक सब्जेक्ट को, यानी कि एक प्रैक्टिकल को कंप्लीट करवाने के लिए तीन दिन का टाइम दिया गया है। अब इसका मतलब क्या है आप ये समझ लो। देखो, मेरे हिसाब से अगर आप देखोगे तो ये जो आपको तीन दिन का गैप मिला है और लगभग सभी का ऐसा ही है, ठीक है, सभी का hall ticket ऐसा ही आया है और ऐसा ही डेट आपको मिल रहा होगा। आप लोग चेक कर लेना, तीन दिन का आपको गैप ज़रूर मिल रहा होगा, यानी कि तीन दिन का टाइम ज़रूर मिल रहा होगा आप लोग को, ठीक है। यहाँ पर डेट में देखोगे तो। तो मेरे हिसाब से अगर आप इस डेट को समझोगे तो आपको कैसे समझना है। देखो, जैसे कि हमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी का Practical exam देना है, जो कि डेट हमें क्या दिया गया है, 16 मार्च से लेके 19 मार्च के बीच में। अब मेरे हिसाब से आप समझोगे तो आपको ऐसे समझना चाहिए कि 16 तारीख को आपका फाइल सबमिशन होगा, ठीक है, 17 तारीख को आप लोग का वाइवा होगा, 18 तारीख को आप लोग का Practical exam होगा, ठीक है। इसी तरीके से आपको समझना है इस डेट को, ठीक है। और जैसे दूसरा आप देखोगे यहाँ पर हमें क्या दिया गया है, 28 दिन, यानी कि 28 मार्च से लेके 31 मार्च तक। तो जो हमने फ़ाइल बनाया है वो 28 तारीख को, ठीक है, 28 तारीख को हमें सबमिट करना होगा। 29 तारीख को हमारा क्या होगा, वाइवा होगा, और 31 तारीख या 30 तारीख में हमारा Practical exam होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप समझ सकते हो। और देखो, मेरे खुद के ये जो मेरा भाई है, ये जो hall ticket है मेरे भाई का है, और जब इससे मैंने बोला था कि अपने टीचर से पूछ के आया कि मतलब कैसे बनाना है, फ़ाइल वगैरह कैसे बनाना है, तो ये अपने टीचर के पास गया तो टीचर ने साफ कह दिया इसे कि दो हज़ार रुपये दे दो, हम खुद आपको पास कर देंगे। तो ऐसा भी मतलब चलता है NIOS में, आप सब समझते हो, जिसकी वजह से कुछ क्लियरिफिकेशन नहीं है कि मतलब एग्ज़ाम कैसे होना है, कब होना है। और इसे मैंने बोला है कि दसवीं क्लास में मतलब प्रैक्टिकल एग्ज़ाम इतना इम्पोर्टेंट होता नहीं है, क्योंकि प्रैक्टिकल एग्ज़ाम देखो बारहवीं क्लास में इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आपको बारहवीं क्लास में सेपरेटली यानी कि अलग से आपको थर्टी थ्री परसेंट प्रैक्टिकल में लाना ही होता है पास होने के लिए। दसवीं क्लास में ऐसा कुछ सीन नहीं है। तो मैंने इससे बोला है कि प्रैक्टिकल एग्ज़ाम का जो भी आप तेरा फ़ाइल है वो बना ले, उसके बाद जो एग्ज़ाम होगा उसे दे दियो। अगर फेल भी हो जाता है, कम मार्क्स भी आते हैं, तो उस केस में अपने थ्योरी में जो आप एग्ज़ाम होने वाले हैं या फिर तेरे टीएमए जो हुए हैं उससे तू मैच करके थर्टी थ्री परसेंट ले आएगा, ठीक है। तो दसवीं क्लास के लिए तो मैंने ऑलरेडी बोल रखा है कि आप लोग अपना जो भी आपसे पैसे मांगते हैं टीचर उनको मत देना, ठीक है, और कहना कि हमें फ़ाइल बता दो कैसे बनाना है। तो मैंने यही बात बोला है। इसी वजह से देखो पैसे मांगते हैं ना टीचर, इसी वजह से बच्चों को ये पता नहीं चलता है कि एक्चुअल में वो फ़ाइल कैसे होने वाला है। अब जब मैं सी बी एस ई में देखो, मैं सी बी एस ई का हूँ, सी बी एस ई में कैसे होता था, रेगुलर जाता था मैं, तो उस केस में क्या होता हमारे देखो दो दिन में प्रैक्टिकल हमारा एग्ज़ाम ख़त्म कर दिया था, यानी कि एक दिन हमारा फ़ाइल सबमिशन हुआ था और उसी दिन हमारा वाइवा भी ले लिया था उन्होंने, और उससे भी पहले हमारा प्रैक्टिकल एग्ज़ाम हमारे टीचर ने करवा दिया था, ठीक है। तो वाइवा वाला जो होता है अगले दिन होता है, उससे पहले हमारा प्रैक्टिकल एग्ज़ाम लेके करवा दिया था। सी बी एस ई का ये चलता है मेथड, लेकिन NIOS से देखो पैसे की वजह से ही यहाँ पर कुछ पता नहीं चलता है। खैर मैं यहाँ पर आपको कुछ क्लियरिफिकेशन दूंगा। अब देखो यहाँ पर आप देखोगे तो एग्ज़ाम की टाइमिंग नहीं दी गई है, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम की टाइमिंग नहीं दी गई है। क्यों नहीं दी गई है तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि जो आप लोग का प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होना होता है, वो जो करवाने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है प्रैक्टिकल एग्ज़ाम को, वो आपके स्टडी सेंटर की टीचर की होती है, NIOS की नहीं होती है। NIOS बस कह देती है कि स्टडी सेंटर वालों से कि आप लोग बच्चों का प्रैक्टिकल एग्ज़ाम करवाओ। टीचर क्या करते हैं, दो दो हज़ार रुपये लेते हैं और बस पास करके हटा देते हैं। तो टाइमिंग की यहाँ पर मैं बता देता हूँ, एग्ज़ाम की जो टाइमिंग होती है वो आपके टीचर ही बताएंगे, ठीक है। वो अपने हिसाब से आप, आपके लिए टेबल बनाएंगे कि आपको कब एग्ज़ाम देना है, कब वाइवा देना है, कब फाइल सबमिशन करना है, ये सारी चीज़ें आपको टीचर ही बताएंगे, ठीक है। तो एग्ज़ाम के लिए जो पूछ रहे थे कि एग्ज़ाम की टाइमिंग नहीं है, वो अपने टीचर से कांटेक्ट करेंगे, उनसे आप बोलो कि एग्ज़ाम की टाइमिंग बता दो, ठीक है, वही लोग आपको बताएंगे, ठीक है। वो खुद ही मतलब टेबल बना के बाहर चिपका भी देते हैं, और आपको अगर आप ग्रुप में होंगे उनके तो आपको मैसेज वगैरह डाल के बता देंगे कि इतने बजे प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है, जो देना चाहते हैं आ सकते हैं।
तो इस चीज़ को आप यहाँ पर नोट डाउन करते चलना। आप लोग अपने टीचर से बात कर लो कि आप लोग का Practical Exam कितने बजे होना है। अब देखो NIOS की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, जैसे कि थ्योरी एग्ज़ाम जो है ना NIOS की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है करवाना, लेकिन Practical Exam जो है आपके स्टडी सेंटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है करवाना। तो इस वजह से यहाँ पर डेट दिया गया है। NIOS ने ये कह दिया गया, कह दिया है कि इस डेट से इस डेट के बीच में इस बच्चे का Practical Exam ले लो। स्टडी सेंटर वालों को ये ऑर्डर दे दिया है। अब स्टडी सेंटर वाले कैसे करवाते हैं, एक दिन में लेते हैं कि दो दिन में लेते हैं कि पैसे लेके आपको पास करेंगे, वो स्टडी सेंटर वाले के ऊपर ही डिपेंड करता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो भी प्रॉब्लमें थी, दो क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा रिपीट हो रहा था, तो मैंने यहाँ पर आपको वीडियो बना के समझा दिया है। अब देखो, जब आप Practical Exam देने जाओगे तो आपको कुछ डॉक्यूमेंट जो है लेके जाना है, जो कि इसी में आपको बताया गया है इंपॉर्टेंट इंट्रोडक्शन में ही, ठीक है। यहाँ पर आपको देखोगे, for getting entry into examination hall candidate must bring the original identity card issued by, by NIOS along with the examination hall ticket and valid photo identity card like Aadhaar card, passport, PAN card, ठीक है। तीन डॉक्यूमेंट मैंने, मैं, मैंने आप लोग को पहले ही बता रखा है। एक आपका जो NIOS का आई कार्ड है वो, दूसरा ये hall ticket, तीसरा आपका आधार कार्ड। ये तीन डॉक्यूमेंट आप लेके ही जाना। बाकी आप लोग समझदार हो NIOS में क्या होता है। और दूसरा पॉइंट यहाँ पे बोला गया है, मोबाइल, मोबाइल वहाँ पे अलाउड नहीं है। मोबाइल अगर लेके जाओगे तो उस केस में ये बाहर ही रख लेंगे, ये बिल्कुल सही है, वो बाहर आपको सबमिट करवा लेंगे। तीसरा पॉइंट दिया गया है, all the practical exam will be helded as the practical examination centre notify the concern regional centre, ठीक है। सारे एग्ज़ाम जो है Practical Exam वो आपके रीजनल सेंटर में होने वाले हैं। Candidate are advise to contact the centre superintendent coordinator of A I well in advance of the concernment of the practical examination to know the specific dates as well as batch allotted for them. वही चीज़ मैंने आपको बोला है कि जो भी आपको एग्ज़ाम की टाइमिंग वगैरह या डेट वगैरह ये जो है वो सारी चीज़ें आपके स्टडी सेंटर वाले ही मैनेज करके आपको देंगे, ठीक है। तो स्टडी सेंटर वाले से आपको कांटेक्ट करना ही पड़ेगा। मोबाइल नंबर कैसे निकालते हैं मैंने आपको बता रखा है। मोबाइल नंबर निकाल लो, उनसे बोलो कि सर हमें Practical Exam देना है, ठीक है, Practical Exam देना है, आप डेट बता दो, फाइल कब लेके आनी है, कब वाइवा होगा, कब Practical Exam होगा, उनसे पूछ लेना। बाकी तो मेरे भाई से उन्होंने पैसे मांगे थे, मैंने मना कर दिया है, इसको मैं Practical Exam दिलवाऊँगा और बारहवीं में भी दिलवाऊँगा। और आप लोग से भी अपील है कि आप दसवीं क्लास में हो तो कम से कम आप प्रैक्टिकल एग्ज़ाम पैसे देकर पास मत होना, ठीक है। अपील कर रहा हूँ आप लोगों से, आप लोग अपनी मेहनत से प्रैक्टिकल एग्ज़ाम दो, ठीक है, ताकि आपको सीखने को मिलेगा। सर्टिफिकेट लेके जाओगे कहाँ आप लोग, ये समझो, इतनी बड़ी इंडिया है, आप दसवीं क्लास की सर्टिफिकेट लेके जाओगे कहाँ? यहाँ पे पीएचडी के बंदे बैठे बैठे बेरोज़गार घूम रहे, तो दसवीं क्लास का कौन से आप सर्टिफिकेट लेके तीर मार लोगे कोई, ठीक है। समझ रहे हो ना आप लोग, तो समझ लो। और भी कुछ पूछना है और जिनको hall ticket नहीं डाउनलोड हो रहा है, आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज डाल देना, कोशिश करूँगा कि आप लोग को डाउनलोड करा दूँ। ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो थोड़ी बहुत अच्छी लगती लाइक कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में।